नमस्कार कोलकाता, केमन आछे? मैं हूं प्रदीप खड़का और मैं आ रहा हूं कोलकाता आपसे मिलने। ताहले देखा হচ্ছে ऑन नाइन्थ।
अगर आप एक नेपाली हो या नेपाली मूवी लवर्स हो तो आज इस वीडियो में बॉलीवुड एक्टर kareena kapoor की कुछ ऐसी बातें जिसको सुनने के बाद आज आप लोगों को बहुत गुस्सा आने वाली है। तो चलिए बिना कोई देरी के वीडियो को शुरू करते हैं। उससे पहले अगर आप एक सच्चा देश प्रेमी हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिएगा। जी हाँ, आप लोगों ने सही सुना, kareena kapoor जो एक बहुत चर्चित बॉलीवुड अभिनेत्री जिसने दिखाया अपने पैसों की गर्मी नेपाली फिल्म इंडस्ट्री को। ये बात है चौदह अगस्त दो हज़ार बाईस की, जब लाल सिंह चड्ढा रिलीज हुआ था। उसके दो दिन बाद यानी कि सोलह अगस्त दो हज़ार बाईस में एक इंटरव्यू के दौरान ऑडियंस को कुछ ये देखने को मिला।
The audience has made us, nobody else has made us. The same people pointing fingers as also, they are only making these nepotistic stars. ना आप जा रहे हो ना फिल्म देखने तो मत जाओ। Nobody has forced you. आप जा रहे हो ना फिल्म देखने तो मत जाओ। Nobody has forced you.
मगर इतना ही नहीं, उसके एक दिन बाद यानी कि सत्रह अगस्त दो हज़ार बाईस को kareena kapoor ने ट्वीट किया नेपाली मूवी इंडस्ट्री को टारगेट करते हुए, जो आपको स्क्रीन में दिख रहा होगा। इसमें लिखा है, मैं नेपाली ऑडियंस को सम्मान करता हूं और बहुत मानता हूं, मगर ये जो नेपाली फिल्म इंडस्ट्री ने इंडिया में फिल्म लॉन्च करने की सोची है वो कभी सक्सेसफुल नहीं होने वाली है। तुम्हारा जो सस्ता मूवी में दो तीन करोड़ लगा है ये भी डूबने वाली है, क्योंकि ये इंडियन ऑडियंस को साउथ और नेपाली जैसी कचरा मूवी देखने को मिलेगा। जिसको एक सौ अस्सी करोड़ का मूवी पसंद नहीं आया वो क्या तुम्हारा सस्ता कचरा मूवी देखेंगे। इसका ऐसा पोस्ट के लिए क्या बोलना चाहोगे, हमें कमेंट पे अपना राय जरूर देना। और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दीजिए, ताकि आने वाले दिनों में ऐसे ही वीडियो सबसे पहले आपको पहुंचे।